Hey friends, welcome to Enlightenment Educators. आज हम, आज से हम अपनी न्यू स्टार्ट करेंगे न्यू सीरीज़, और इस सीरीज़ का नाम है OATT SERIES, यानी one arrow two target series. यहाँ से आप अपना करंट अफेयर प्लस स्टैटिक पोर्शन भी कवर करोगे, ठीक है। और ये आपके सभी एग्जामिनेशन के लिए हेल्पफुल होने वाली है, चाहे वो CAPF हो, CSE हो या फिर NDA या और बैंकिंग एग्ज़ाम्स हों, सभी के एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से ये प्रिपेयर करी गई है। और इस सीरीज़ को आप इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, क्योंकि ये वीडियो बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मे-, इन्फॉर्मेटिव आपके लिए होने वाली है, ठीक है। So without delay let's start. यहाँ पे पहली, अ, जो थी करंट अफेयर की न्यूज़ आई हुई थी कल कि जो चीफ जस्टिस हैं हमारे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, उन्हें अपॉइंट किया जाएगा और ये हमारे पचासवें चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया होने वाले हैं। कौन है ये? डी वाई चंद्रचूड़ जी हैं, इनको, अ, अपॉइंट किया गया है और इनका जो टेन्योर है टू इयर्स का होगा। ये 2024 में रिटायर हो जाएँगे, तो आपको ये याद रखना है। प्लस अब हम फैक्ट के बारे में बात करेंगे कि कौन सा स्टैटिक पोर्शन है इसका। तो आर्टिकल 124 जो है constitution ऑफ इंडिया का, उसने कोई मेंशन प्रोसीजर नहीं करा है चीफ जस्टिस के अपॉइंटमेंट का। तो ये आपको याद रखना है कि, अ, आर्टिकल 124 में किसी भी तरीके का कोई प्रोसीजर मेंशन, मेंशन नहीं है, ये कन्वेक्शन के थ्रू होता है, ठीक है। ये कन्वेंशन है, यानी एक परंपरा है, और जो सीनियॉरिटी होती है उसके बेसिस पे डिसाइड किया जाता है। जैसे कि आप यहाँ देख रहे हैं कि सीनियॉरिटी के बेसिस पे डिसाइड, डिसाइड किया जाता है कि who will be the next chief justice of India. Okay, so यहाँ पे एज मैटर नहीं करती, आप एज के बेसिस पे सीनियॉरिटी को डिसाइड नहीं करोगे, आप उनके जजमेंट, उनके नंबर ऑफ ईयर्स को के बेसिस पे डिसाइड करोगे कि वो कितने सीनियर हैं और कितनी बड़ी-बड़ी उनने जजमेंट को, अ, अ, हेड किया है, उन केसेस को हेड किया है, ये आपके लिए मैटर करता है, ठीक है। तो ये आपको इम्पॉर्टेंट है, याद रखना है। फिर अगर बात करें कि चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया बन कौन सकता है, तो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया कोई भी इंडियन सिटीजन हो और उसने कम से कम फाइव इयर्स एज अ जज of any high court two और मोर देन टू हाई कोर्ट में एज अ जज सर्व किया हो, और उसके साथ साथ एटलीस्ट टेन ईयर का उसके पास एज एन एडवोकेट एक्सपीरियंस हो ऑफ हाई कोर्ट, ठीक है। और उसके साथ साथ या फिर कोई प्रेसिडेंट के ओपिनियन के बेसिस पे भी या ज्यूरिस्ट, अ, के बेसिस पे भी वो बनाया जा सकता है, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। फिर अगर बात करें कि हु अपॉइंट सीजेआई, तो वो है हमारे प्रेसिडेंट। प्रेसिडेंट अपॉइंट करते हैं सीजेआई को भी और हाई कोर्ट के जस्टिस को भी, ठीक है। तो हाई कोर्ट के जज को भी आपको याद रखना है, सीजेआई ही अपॉइंट करते हैं अंडर आर्टिकल 217, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है, ये इंपॉर्टेंट हो जाता है आर्टिकल आपके लिए।
फिर अगर बात करें कि टेन्योर की, तो हमारे जो सीजेआई हैं उनका टेन्योर होता है 65 इयर्स का, जबकि जो हाई कोर्ट के जज हैं उनका टेन्योर 62 इयर्स का है। ये आपको याद रखना है, ये इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट अगर रिमूवल की बात करी जाए तो रिमूवल जो है एज अ कोई वंस वे में नहीं करा जा सकता इनका, ठीक है, उसके पीछे पूरा प्रोसीजर होता है रिमूवल का। और इनके रिमूवल का बेसिस क्या होता है, तो ये आपको याद रखना है कि प्रूव्ड मिसबिहेवियर एंड इनकैपेसिटी, ये वर्ड आपको याद रखना है, इसके बेसिस पे उनका रिमूवल किया जाता है। अगर वो प्रूव्ड मिसबिहेवियर और इनकैपेसिटी है तो उसके बेसिस पे आप रिमूव कर सकते हो चीफ जस्टिस या जज ऑफ चीफ जज ऑफ हाई कोर्ट को भी, ठीक है। तो उसके साथ साथ आपको ये भी याद रखना है कि कोलेजियम सिस्टम क्या होता है। तो कोले, कोलेजियम सिस्टम के बेसिस पे हम जज को अपॉइंट करते हैं और इसमें पाँच सीनियर मोस्ट जजेस होते हैं सुप्रीम कोर्ट के और हाई कोर्ट के, ठीक है। ये कोलेजियम जो टर्म है वो constitution में मेंशन नहीं है, ये इंपॉर्टेंट हो जाता है आपके लिए, तो ये आपको याद रखना है कि ऐसा कोई टर्म constitution में मेंशन नहीं किया गया है, ठीक है। और बैकग्राउंड की बात करें तो intelligence bureau IB at a times करती है इसका डिसाइन अपॉइंटमेंट का, ठीक है, तो आपको ये याद रखना है। देन बात करते हैं क्रिटिसिज्म की, तो काफ़ी ज़्यादा क्रिटिसिज्म होता है कोलेजियम सिस्टम का, और इसके लिए एक एनजेएसी कमेटी भी मतलब कमीशन बनाई गई थी कि national judicial appointment commission parliament में ने जो है लॉ पास किया था और बोला था कि अब लॉ के थ्रू हम अपॉइंट करेंगे सीजीआई को, बट उसमें सुप्रीम कोर्ट ने ये स्ट्रक डाउन कर दिया था इन 2015। तो आपके लिए एनजेएसी याद रखना है कि एनजेएसी नहीं है अभी, तो फिलहाल कोई एनजेएसी नाम की कोई बॉडी नहीं है। और अगर बात करते हैं कि कंट्रीब्यूशन क्या है डी वाई चंद्रचूड़ जी का, तो वो है अयोध्या लैंड डिस्प्यूट में उन्होंने हेड किया था, जो कि 2019 के अपेक्स कोर्ट का एक वर्डिक्ट था था और बहुत ज़्यादा ही इम्पोर्टेंट था राम टेम्पल जो बिल्ट डिस्प्यूट चल रहा था इन अयोध्या, उसके बेसिस पे, तो उसमें भी इन्होंने हेड किया था। Next three section three three seventy seven of IPC पे इन्होंने पांच जज की जो कमेटी बैठी थी उसमें भी पांच जज के constitution बेंच में one of our D Y Chandrachud ji, ठीक है, तो उसमें से एक हमारे डी वाई चंद्रचूड़ जी भी थे, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं कि सेक्शन 497 में भी इन्होंने आईपीसी में उसमें भी ये हेड रहे हैं, उस उसकी भी बैठक इन्होंने की। देन सबरीमाला केस, ठीक है, वेरी इंपॉर्टेंट सबरीमाला केस में, then medical termination of pregnancy act में भी इन्होंने ही हेड किया है, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है, ये सारे इनके इंपॉर्टेंट कॉन्ट्रीब्यूशंस हो जाते हैं।
नेक्स्ट अगर बात करते हैं discontent of over Hindi imposition की, तो ये कंट्रोवर्सी क्रिएट हो गई थी जब नॉन हिंदी स्पीकिंग पीपल्स पे हिंदी इम्पोज करने की बात चलने लगी थी, ठीक है। तो पार्लियामेंट्री कमेटी बैठी ऑफिशियल लैंग्वेज पे और उसने कहा कि non Hindi speaking pupils will also speak Hindi, तो इस पे कंट्रोवर्सी हो गई और ये न्यूज़ में है, इस वजह से आपके लिए इम्पॉर्टेंट हो जाता है। तो जैसे कि आप जानते हैं कि रिपोर्ट के अकॉर्डिंग जो पैनल है उसने डिसाइड किया है कि इंग्लिश जो है वो हमारे टेक्निकल और नॉन टेक्निकल इंस्टीट्यूशंस जैसे आईआईटी, आईआईएम और एम्स वगैरह में बोली जाएगी, मतलब उसके थ्रू हम इंस्ट्रक्शन देंगे। तो मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन जो है इंग्लिश होने वाला था और इंग्लिश वो होने वाला है और उसको रिमूव करके हिंदी की बात की जा रही थी, इस वजह से ये कंट्रोवर्सी क्रिएट हुई थी। नेशनल एजुकेशन पॉलिसी की बात करते हैं तो मदर टंग ये बोलती है कि मदर टंग या फिर वहाँ की रीजनल लैंग्वेज जो है वो क्लास फाइव या फिर क्लास एट तक पढ़ाई जाएगी, यानी उसी लैंग्वेज में पढ़ाया जाएगा, ठीक है, इफ़ अगर चिल्ड्रन को उस लैंग्वेज में समझ में आता है तो, ठीक है, तो आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। नेक्स्ट अगर लिंग्विस्टिक रो की बात करें तो लिंग्विस्टिक रो हमारा आज का नहीं है, बहुत पहले का ही इसका ओरिजिन है हिस्टोरिकली, जब से इंडिया इंडिपेंडेंट हुआ है तभी से इस पे बहुत सारे डिब्यूट डिस्प्यूट्स चलते रहते हैं, ठीक है, डिबेट्स होती हैं, डिस्कशंस होते हैं और इसीलिए ऑफिशियल एक्ट ऑफ 1965 भी लाया गया था, ठीक है। और नेहरू जी का ओपिनियन ये था इस पे कि जब तक non Hindi speak speaking pupils नहीं चाहेंगे कि वो हिंदी में बोलें तब तक उन पे उन पे ज़बरदस्ती इम्पोज नहीं किया जाएगा, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है, ये इम्पोर्टेंट हो जाता है आपके लिए। नेक्स्ट अगर वे फॉरवर्ड की बात करें तो क्या है कि इक्वल ट्रीटमेंट दीजिए सारी लैंग्वेजेस को, डेवलप करिए कॉन्शियंसेस, ठीक है, जोनल काउंसिल को बिल्ड करिए ताकि डिस्प्यूट्स रिजॉल्व हो पाएँ लैंग्वेज के बेसिस पे। और ऑफिशियल लैंग्वेज एक्ट ऑफ 1963 आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है, ये जो यूपीपीएससी जैसी परीक्षा होती है और या फिर बीपीएससी जैसी परीक्षाएँ होती हैं उसमें डायरेक्ट ये पूछा जाता है कि कब अपॉइंट किया गया था, ठीक है, नेशनल लैंग्वेज एक्ट कब लाया गया था, तो 1963 में लाया गया था, ये आपको याद रखना है, ये इंपॉर्टेंट हो जाएगा आपके लिए, ठीक है। फिर अगर थ्री लैंग्वेज पॉलिसी की बात करें तो थ्री लैंग्वेज पॉलिसी क्या है, नेशनल एजुकेशन पॉलिसी ऑफ 1968 में थ्री लैंग्वेज पॉलिसी की बात करी कि हिंदी, इंग्लिश और रीजनल लैंग्वेज में हम जो है अपने इंस्टीट्यूशन में इंस्ट्रक्शंस देंगे, तो वही कंटिन्यू कर दिया है न्यू एजुकेशन पॉलिसी ऑफ 2020 ने भी, ठीक है। आगे फर्दर न्यू जो थ्री लैंग्वेज पॉलिसी का जो फंडा था, आइडिया था उसको।
और अगर बात करते हैं कि हिस्टोरिकल व्यू क्या है तो हिस्टोरिकल रीजन ये है कि दक्षिण भारत हिंदी प्रचार सभा जो महात्मा गांधी जी ने बिल्ड कराई थी, मतलब जो फॉर्म करी थी 1918 में, वो भी क्या करती थी, वो भी स्प्रेड करती थी हिंदी लैंग्वेज को, ठीक है। तो आपको यहाँ पे हिस्टोरिकल व्यू भी देखने को मिलेगा और Hindi is spoken by nearly 57% of Indians, ठीक है। तो 57% इंडियंस जो हैं हिंदी बोलते हैं, स्पेशली हमारा जो नॉर्थ नॉर्थ और वेस्टर्न पार्ट है वहाँ पे बोली जाती है। फिर सेकेंड आर्टिकल डिस्कस करते हैं global multiple multi dimensional poverty index MPI पे। तो ये आया है, ये रिसेंटली रिलीज हुआ है और ये इम्पॉर्टेंट हो जाता है एमपीआई आपके लिए। एमपीआई में इम्प्रूवमेंट देखेंगे तो इम्प्रूवमेंट इंडिया में क्या हुआ है कि 41.5 crore people existed poverty in India during 15 year period between 2005 to 6 to 1920 तक, ठीक है। Out of these two third exited in the first 10 years, तो ये आपको exist exited in the first 10 year, 10 uh, साल में जो है दो तिहाई लोग यहाँ से बाहर हैं, मतलब अब पोवर्टी से बाहर हैं और वन थर्ड जो है नेक्स्ट फाइव इयर्स में बाहर हो सकते हैं, ये प्रेडिक्शन किया जा रहा है। और अगर स्टेट्स की इम्प्रूवमेंट की बात करें तो स्टेट वाइज बिहार ने तो अच्छा वर्क किया है, ठीक है, which is the poorest state in 2015-16, अब उसने अच्छा इसमें परफॉर्मेंस दिखाया है, ठीक है। तो आपको ये याद रखना है। नेक्स्ट चैलेंजेस भी बहुत सारे हैं स्टेट्स में, ठीक है। तो ग्लोबली अगर बात करें कि ग्लोबली क्या है पोवर्टी का सिनारियो, तो वो 610 करोड़ पीपल्स जो हैं वन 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 डेवलपिंग कंट्रीज में और 90.1 परसेंट जो हैं वो ग्रसित हैं पोवर्टी से, तो आपको ये याद रखना है। और कोविड में तो ये बहुत ज़्यादा ही जो है बढ़ गया था पोवर्टी। और अगर एमपीआई की बात करें कि एमपीआई को रिलीज़ कौन करता है, तो इसे रिलीज़ करती है यूएनडीपी, ठीक है, यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। और किसके साथ मिलकर करती है, तो OPHI यानी Oxford poverty and human development initiative के साथ मिलकर ये लॉन्च करती है, ये इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। नेक्स्ट अगर इंडिकेटर्स की बात करते हैं तो तीन डायमेंशंस होते हैं पोवर्टी के, health, education and living standards, ठीक है, और इसके 10 इंडिकेटर्स हैं। जो हेल्थ, एजुकेशन और लिविंग स्टैंडर्ड है, ये हेल्थ, एजुकेशन और लिविंग स्टैंडर्ड आपको याद रखना है, ये एग्जामिनेशन में डायरेक्ट पूछा जाता है एमसीक्यू में, ठीक है, तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। और ये जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल है हमारा, उसमें हमने बात करी है कि हम पोवर्टी को 1.2% तक रिड्यूस करेंगे टिल 2030, तो ग्लोबली जो टारगेट है वो यहाँ पे बताया गया है, ठीक है।
फिर अगर हम बात करते हैं कि इंडिया का क्या इनिशिएटिव है इस पे, तो इंडिया का global indices for reform and growth initiative है, गर्ग इनिशिएटिव है इंडिया का, ताकि इसमें हम 29, देखिए यहाँ पे 29 ग्लोबल इंडिसेस लिए जाएँगे और उसमें एचडीआई भी एक है, ठीक है, ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स है, ग्लोबल हंगर इंडेक्स है, कॉम्पिटिटिवनेस इंडेक्स है, इन सब के बेसिस पे हम ओवरऑल परफॉर्मेंस दिखाएँगे। तो ये हमें याद रखना है इंडिया का इनिशिएटिव, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं under utilised of India coal mines, GeM report, ठीक है, very very important from your examination point of view. GeM report काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में भी है, ठीक है। तो जेम, जेम रिपोर्ट क्या है? GEM is stand for globally global energy monitor, shows that India's coal mines are severely underutilized amid push for new ones. देखिए हम लोग काफ़ी ज़्यादा कोल माइनिंग कर रहे हैं और इस पे बेस्ड एक ग्लोबल एनर्जी मॉनिटर है, उसने अपनी रिपोर्ट में ये चीज़ मेंशन की है, ठीक है। तो आपके लिए ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। Global Energy Monitor is a firm that track utilization of fuel source internationally. Fuel source को इंटरनेशनली ये ट्रैक करता है, ठीक है, कि हम कैसे माइनिंग कर रहे हैं अपने देश में। और हम जानते हैं कि कोल क्राइसिस इंडिया में बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस किया गया है, दो बार एक्सपीरियंस किया गया इन 2021, ठीक है। तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। और हमारे यहाँ हमारे इधर side India side power shortage भी बहुत ज़्यादा है कोल क्राइसिस की, ठीक है। जैसे पावर शॉर्टेज है several states like Andhra Pradesh, Jharkhand, Uttarakhand और मध्य प्रदेश की जगह पर। तो मतलब यहाँ पे आपको प्लांथोरा ऑफ फैक्टर्स देखने को मिलेंगे, मतलब पूरी लिस्ट देखने को मिलेगी फैक्टर्स की कि किस तरीके से इंडिया में चैलेंजेस हैं विद रिस्पेक्ट टू कोल, ठीक है, कोल को लेकर कितने ज़्यादा चैलेंजेस हैं। और कोल पे नेक्स्ट क्वेश्चन बनने वाला है पक्का, कोई भी एग्ज़ाम हो, चाहे वो नेक्स्ट CDSE हो, चाहे सीएपीएफ हो और एनडीए हो और सीएससी भी क्यों ना हो, वहाँ पे हमें कोल पे पक्का एक ना एक क्वेश्चन अच्छा देखने को मिलेगा। और इसलिए आपको याद रखना है कोल के बारे में कि कोल के क्या फैक्ट हैं, कि कोल क्या है, फॉसिल फ्यूल है, इसको हम ब्लैक गोल्ड भी कहते हैं, ये आपको याद रखना है। इंडिया की बात करें तो इंडिया में कोल जो है वो सेडिमेंटरी रॉक्स में देखने को मिलता है, तो ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट अगर कोल रिजर्व की बात करें तो गोंडवाना कोल कॉन्स्टिट्यूट करता है 98% ऑफ इंडिया टोटल कॉस्ट, ठीक है, टर्शरी कोल है। चार टाइप होते हैं कोल के, एंथ्रासाइट, ब्यूटामिनस, लेग्नाइट और पीट। एंथ्रासाइट जो होता है वो प्योरेस्ट कोल होता है और इसमें कार्बन कंटेंट जो है 80 टू 95% होता है, मतलब कि यहाँ से पॉल्यूशन कम और यहाँ से एनर्जी ज़्यादा निकलेगी, ठीक है। तो आपको याद रखना है बेस्ट क्वालिटी कोल है एंथ्रासाइट, और ये हमें जम्मू कश्मीर के इलाके में ही देखने को मिलता है जहाँ पे माइनिंग प्रोहिबिटेड है। तो यहाँ पे माइनिंग हम करते नहीं और एंथ्रासाइट हमें यहीं पे देखने को मिलता है। नेक्स्ट, हमारी इंडिया में ब्यूटुमिनस और लिग्नाइट बहुत ज़्यादा पाया जाता है, ठीक है। ये डिक्रीजिंग ऑर्डर है, मतलब अगर क्वालिटी की बात करें तो डिक्रीजिंग है, सबसे अच्छा एंथ्रासाइट है, देन ब्यूटुमिनस, देन लिग्नाइट और पीट। तो आपको ये याद रखना है, important from your examination point of view. अगर यहाँ पे आप यहाँ पे इसकी पिक्चर देख रहे हैं तो लिग्नाइट या पीट ऐसा होता है, then brown coal, then sub bituminous coal आता है, देन ब्यूटुमिनस कोल आता है which is little good, then semi anthracite and then anthracite which is the tremendous coal, ठीक है। ये ट्रेमेंडस कोल है, सबसे अच्छा कोल है, कैलोरीफिक वैल्यू में भी, फिक्स्ड कार्बन में भी, ठीक है। और मॉइस्चर में देखिए, मॉइस्चर में, वॉलेटाइल में, ऑक्सीजन में सबसे ज़्यादा इसमें होता है, इसीलिए ये सबसे ज़्यादा पॉल्यूशन कॉज करता है, ठीक है। ये आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट बात करते हैं कि कोल जो है वाइडली सोर्स है एनर्जी का, है ना। इंडस्ट्रियल एप्लीकेशन की बात करें तो coking coal iron steel industries में यूज होता है। थर्मल पावर प्लांट्स की बात करते हैं तो बहुत सारे थर्मल पावर पावर प्लांट्स हैं इंडिया में भी, ठीक है। और कोल कंट्रीब्यूशन में सबसे अच्छा स्टेट कौन सा है तो दैट इज झारखंड। झारखंड में लार्जेस्ट कोल रिजर्व है, दैट इज 26% जो है हमें टोटल कोल झारखंड ही अकेले दे देता है। और फिर Chhattisgarh third largest coal reserve है, but rank first in the production of coal extraction. अगर एक्सट्रैक्शन की बात बात करें, मतलब सबसे ज़्यादा निकाल कौन रहा है कोल को, तो वो छत्तीसगढ़ हो जाता है, वहाँ पे फर्स्ट हो जाता है प्रोडक्शन में। लार्जेस्ट रिजर्वायर में हमारा झारखंड है, ओके। अगर कुछ कोल फील्ड्स की बात करें तो इसे आप मैप पॉइंटिंग ज़रूर करिए, इसके एक एक जो पॉइंट्स हैं उनको मैप में पॉइंट कर कर आज ही ख़त्म करिए, ये आपके लिए होमवर्क है, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा। आपको लोकेशन बेस्ड क्वेश्चन पूछे जाते हैं और स्पेशली जो जियोग्राफी ऑप्शनल मेंस के बच्चे हैं उनके लिए ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। और अगर आप मेंस लिख भी रहे हो, भले आप जियोग्राफी ऑप्शनल नहीं हो, फिर भी आपको ये मैप आपने अगर कोड कर दिया तो आपके लिए बहुत ज़्यादा ही अच्छी बात है वो। तो कैटेगरी वन की बात करते हैं तो झारिया, ईस्ट बोकारो, रानीगंज और नॉर्थ करना करनापुरा, करणपुरा, ये जो हैं ये चार कैटेगरी वन के कोल फील्ड्स हैं। देन कैटेगरी टू के भी कोल फील्ड्स हैं। आप ऐसे इसको याद कर सकते हो, कैटेगरी वाइज भी याद कर सकते हो, ऐसे आपको याद ज़्यादा देर तक रहेगा, ठीक है। और जितना हो सके इसे कंज्यूम करिए। इसका जो पीडीएफ है वो आप मेरा टेलीग्राम जो चैनल है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से आप ज्वाइन करके इसका पीडीएफ डाउनलोड करो और इसको मैप पॉइंटिंग करके और इसको आज ही ख़त्म करिए आप लोग, ठीक है। आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है।
नेक्स्ट बात करते हैं one nation one fertiliser scheme की। तो ये बहुत ज़्यादा न्यूज़ में है, इसकी बात आज भी करी गई, इसको लॉन्च किया गवर्नमेंट ने अभी recently, one nation one fertiliser O N O F scheme, ठीक है। तो ये क्या है one nation one fertiliser scheme? इसमें जो है इस स्कीम के अंदर ऑल फर्टिलाइजर कंपनी, चाहे वो स्टेट ट्रेडिंग एंटिटी हो या फर्टिलाइजर मार्केटिंग एंटिटी हो, will be required to use a single Bharat brand, ठीक है। ये सिंगल भारत ब्रांड यूज करेगी for fertiliser and logo under P M G B J P, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। Brand, the new Bharat brand name and P M B J P logo will co-, uh, cover two third of the front of fertilizer packet. Fertilizer packet पे आपको ये भारत लोगो आप देखने को मिलेगा विद पीएम बीजेपी, uh, असाइन, ठीक है। इस पे आपको ये भी देखने को मिलेगा। अगर सिग्निफिकेंस ऑफ द स्कीम की बात करें तो स्टैंडर्डाइजेशन, अफोर्डेबिलिटी और सिंगल ब्रांडिंग होगी इसकी, तो और ज़्यादा ये प्रमोट होगी, है ना, इसकी अफोर्डेबिलिटी बढ़ेगी, स्टैंडर्ड बढ़ेगा। और मेजर इश्यूज की बात करें तो India is facing tight supply of position of fertiliser, है ना। इंडिया बहुत ज़्यादा सप्लाई रिटेल देख रही है इस पे, सप्लाई पोजीशन पे काफ़ी ज़्यादा फेस कर रही है प्रॉब्लम्स। और रिटेल फूड इन्फ्लेशन भी चल रहा है six seven point six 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 eight percent mark का, ठीक है। तो इस वजह से भी ये इंडिया के लिए एक सप्लाई चेन चैलेंज होने वाला है, कॉन्स्टेंट होने वाला है। ग्लोबल इश्यू की बात करें तो मेजर फर्टिलाइज़र एक्सपोर्टर है, कौन है? चाइना है। Such as China have gradually reduced their export in view a dip in production, ठीक है, प्रोडक्शन में कमी आने की वजह से उसने अपना एक्सपोर्ट भी कम कर दिया गया है। This impacted countries such as India, India में इसका इम्पैक्ट देखने को मिलेगा। और इसके साथ साथ there are been surge in the demand in regions like Europe, America, Brazil और साउथ ईस्ट एशिया में भी जो फर्टिलाइज़र का डिमांड है वो बढ़ गया है, इस वजह से इसका प्राइस राइज कर रहा है लगातार। ओके, और कोविड एक तो चैलेंज था ही, है ना, तो कोविड ने तो काफ़ी ही जगह पर जो है अपना प्रॉब्लम क्रिएट करा ही था। अगर गवर्नमेंट रैशनल की बात करें one nation one fertiliser scheme पे, तो ये सब्सिडी और एमआरपी की तरह वर्क करने वाली है, ठीक है। जैसे मैक्सिमम रिटेल प्राइस होता है यूरिया पे currently fixed by government which compensates companies from the highest cost. जो हायर कॉस्ट जो कंपनीज लगाती थी अब उस पर कंपनसेशन गवर्नमेंट करेगी, ठीक है। तो government will help our farmers. Then MRP की बात करते हैं तो non urea fertiliser are on paper D control, ठीक है।
पेपर डी कंट्रोल्ड होंगी non urea fertilizers, but companies can not avail subsidies of the sell R MRP higher than that of informally indicated by government. तो कंपनी को ज़्यादा प्राइस पे सेल नहीं करने देगी गवर्नमेंट, तो ये इंपॉर्टेंट आपके लिए हो जाता है। ओके, फिर क्रेडिट्स की बात करते हैं। देखिए यहाँ पे हाईलाइट्स हैं, कुछ अदर हाईलाइट्स हैं, जैसे पीएम किसान सम्मान सम्मेलन 2022 है, also inaugurated Indian Agriculture Research Institute, ठीक है, तो आईएआरआई जो है न्यू इनॉग्रेट किया पीएम किसान सम्मान सम्मेलन 2022 ने। और एक ई मैगजीन भी लॉन्च हुई फर्टिलाइजर पे, जिसको हम कहते हैं इंडिया एज। तो आपको ये सब करंट अफेयर के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, आपको याद रखना है। Then prime minister also inaugurated 600 PM Kisan Samriddhi Kendra, ठीक है, तो आपको ये याद रखना है। पीएम के एस के भी जो है 600 लॉन्च किए हैं, इनॉग्रेट किए हैं। देन पीएम प्रधानमंत्री किसान समृद्धि केंद्र क्या है? ये केंद्र जो है वन स्टॉप शॉप है, जो कि मल्टीपल सर्विसेज प्रोवाइड करेगी फार्मर्स को, ठीक है, तो आपको इतना इसके बारे में पता होना चाहिए। नेक्स्ट बात करते हैं ग्रीन क्रैकर्स की। तो ग्रीन क्रैकर्स आपके साइंस एंड टेक के व्यू से इंपॉर्टेंट हो जाता है। और ग्रीन क्रैकर्स क्यों न्यूज़ में था? क्योंकि जो चंडीगढ़ है उसने अलाउ करा है यूज़ ऑफ ग्रीन क्रैकर्स का, ठीक है, तो ग्रीन क्रैकर्स का यूज़ कर सकता है चंडीगढ़, अब अब यूज़ करेगा। और तीन कैटेगरी होती हैं ग्रीन क्रैकर्स की, जो कि सी एस आई आर ने ने आ, इसे डिसाइड किया हुआ है, that is Swas, star and Safal. तो स्वास में सेफ वाटर रिलीजर होते हैं, ये जो हैं जब ये पटाखे जो जब एनवायरनमेंट में जाते हैं तो वहाँ पे वाटर रिलीज करते हैं, तो ये है सेफ वाटर रिलीजर्स। नेक्स्ट आती है स्टार की कैटेगरी, जिसे कहते हैं सेफ थर्माइट क्रैकर, ठीक है, ये कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करते पोटेशियम नाइट्रेट और सल्फर पे, मतलब ये इमिट करते हैं उसे, तो सेफ थर्माइट क्रैकर्स होते हैं। देन थर्ड होते हैं Safal, that call safe minimum aluminium. इसमें जो मिनिमम यूसेज है एल्यूमिनियम का होता है, यूज मैक्सिमम इंस्टेड, और मैग्नीशियम को ये सबसे ज़्यादा यूज़ करते हैं, एल्यूमिनियम को कम करते हैं, उसका रिडक्शन करते हैं। ग्रीन क्रैकर्स का क्या एडवांटेज है कि ये साइज़ जो है शेल का वो कम कर देता है, देन ऐश का यूसेज भी कम करता है, यानी ये जो राख होती है उसको कम निकालता है, इसमें रॉ मटेरियल्स कम होते हैं, ठीक है, यूनिफॉर्म एक्सेप्टेबल क्वालिटी होती है इसकी, रिडक्शन टू पर्टिकुलेट मैटर्स की भी वैल्यू कम होती है इन द एनवायरनमेंट, जो पी एम टू पॉइंट फाइव और टू टेन होता है उसको भी ये कम रिलीज करता है। ओके, नेक्स्ट बात करते हैं कि गाइडलाइंस क्या है राइट टू ग्रीन क्रैकर्स की। तो buy green crackers only from licence seller, सिर्फ आप लाइसेंस सेलर से ही इसको बाय कर सकते हो। और identify through C S I R NEERI logo, इसको कैसे आइडेंटिफाई किया जाता है? C S I R NEERI logo से आइडेंटिफाई किया जाता है। अगर केमिकल्स की बात करें, ट्रेडिशनली क्रैकर्स में कौन से निकलते हैं, तो वाइट कलर के होते हैं। वाइट कलर के केमिकल्स एल्यूमिनियम, मैग्नीशियम और टाइटेनियम निकालते हैं। तो जो हमारा ई एम ग्रुप है वो वाइट कलर का जो है केमिकल रिलीज करता है। देन ऑरेंज कलर कार्बन और आयरन में देखने को हमें मिलता है। येलो कलर सोडियम कंपाउंड्स में देखने को मिलता है। ओके, ये कलर्स आपके लिए इंपॉर्टेंट हैं, कभी कभार पूछ लेते हैं एग्जाम्स में। ब्लू और रेड जो होते हैं, ब्लू और रेड कॉपर कंपाउंड और स्ट्रॉन्टियम कार्बोनेट है। देन ग्रीन एजेंट जो है वो बेरियम मोनोक्लोराइड सॉल्ट है या बेरियम नाइट्राइट और बेरियम क्लोरेट सॉल्ट है, ये आपको याद रखना है। और ये हमारे नर्वस सिस्टम, रेस्पिरेटरी, स्किन, इन सब पे, मेंटल हेल्थ पर पे भी असर करता है। ठीक है, अब बात करते हैं फैक्ट न्यूज़ की। तो पीएम किसान सम्मान निधि न्यूज़ में थी। पीएम किसान सम्मान निधि क्या है? इसको लॉन्च किया गया था 2019 में, 24 फरवरी 2019 में गोरखपुर जो कि उत्तर प्रदेश में है, वहाँ से इसको लॉन्च किया गया था पीएम किसान सम्मान निधि को। और उसका ट्वेल्थ इंस्टॉलमेंट दिया जा रहा है 16 करोड़ रुपीस का, 11 करोड़ फार्मर्स को। इस वजह से ये न्यूज़ में थी और आपके लिए इम्पोर्टेंट हो जाती है। तो आपको याद रखना है कि ये एक सेंट्रल सेक्टर स्कीम है, यानी देखिए दो स्कीम होती है, एक होती है सेंट्रल सेक्टर स्कीम, एक होती है सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम। तो जो सेंट्रल सेक्टर स्कीम है उसे 100% centre government of India fund करती है। ओके, तो ये आपको याद रखना है। और यहाँ पे 6000 करोड़ रुपए जो है, 16,000 करोड़ रुपए सॉरी, वो इंस्टॉल करने वाली है ट्वेल्थ इंस्टॉलमेंट में 11 करोड़ फार्मर्स को। तो ये इंपॉर्टेंट हो जाता है आपके लिए। और ये फार्मर्स कौन से होंगे? तो ये स्मॉल एंड मार्जिनलाइज्ड फार्मर्स होंगे, ठीक है। लार्ज जो रिच फार्मर्स हैं उनको नहीं, जबकि स्मॉल एंड मार्जिनलाइज्ड जो फार्मर्स हैं उनको मदद करेगी प्रॉपर क्रॉपिंग में, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं कमोडिटी फेटिसिज्म में। तो ये न्यूज़ में था, मॉडर्न सोसाइटी में कमोडिटी फेटिसिज्म देखने को आपको मिलता है, यानी कि ब्रांड नेम यूज करते हैं क्वालिटी के ऊपर। आपको ज़्यादा इम्प्रूवमेंट क्वालिटी में नहीं दिखेगा। ऐसे ये देखिए एक इकोनॉमिक जो है हमारी सोसाइटी से रिलेटेड है, ठीक है। सोसाइटी में किस तरीके से ब्रांड का नेम यूज़ करते हैं बाय द Use of brand names over quality और यूज वैल्यू प्रोडक्ट, ठीक है। तो किस तरीके से ब्रांड का नेम यूज करते हैं और ये कहाँ पर जो है या देखने को मिलता है टर्म, तो ये फर्स्ट चैप्टर है जो कार्ल मार्क्स जी की जो बुक है दास कैपिटल, उसमें देखने को हमें मिलता है। उन्हीं ने ये टर्म यूज किया था, कॉइन किया था कमोडिटी फेटिसिज्म का, ठीक है। तो आपको ये याद रखना है, स्पेशली CSE स्टूडेंट, उनके जीएस पेपर वन से ये बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, ओके। तो यहाँ पे आपको सोशल रिलेशनशिप दिखने को मिलेगी of production and exchange among people and forms of relationship between things. Things के बीच में कैसे कैपिटलिज्म की बेसिस यहाँ पे प्रमोट की जाती है, ठीक है, तो उसको देखने को हमें यहाँ पे मिलता है। और इसके साथ साथ नेक्स्ट बात करते हैं रेवेन्यू पुलिस सिस्टम की। तो ये न्यूज़ में थी, क्या समझते हैं आप रेवेन्यू पुलिस सिस्टम से? देखिए रिसेंटली एक केस हुआ था 19 ईयर ओल्ड अंकिता भंडारी का, और उसमें रेवेन्यू पुलिसिंग का जो बोला कि इसका, इसको रिप्लेस करने की बात करी जा रही थी, ठीक है, रेवेन्यू पुलिसिंग की उत्तराखंड स्टेट से। तो क्या है रेवेन्यू पुलिसिंग सिस्टम? ये ब्रिटिश टाइम से ही काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में था, मतलब ब्रिटिशर्स ने इसका यूज़ किया था। और ये जब हिली एरियाज़ में, जैसे कि आपको पता है क्राइम काफ़ी कम हुआ करते थे तब, तो उस टाइम पे जब जो वहाँ के सिविलियंस थे, जो नॉर्मल सिविल डिपार्टमेंट के थे लो, लोग थे, वही रेगुलर पुलिसिंग कर लिया करते थे। मतलब हम कोई पुलिस अपॉइंट नहीं कर रहे थे वहाँ पे, मनी को सेव करने के लिए, ये ब्रिटिशर्स मनी को सेव करने के लिए और रिसोर्स को सेव करने के लिए वहाँ की रेगुलर पुलिस को डिप्लॉय ना करके वहीं के सिविल ऑफिशियल्स को वहाँ का police as a police deploy कर दिया करते थे, ठीक है, ताकि मनी सेव हो पाए और रिसोर्सेज को भी सेव किया जा सके। यानी क्राइम जो है रेवेन्यू पुलिसिंग का, वो कौन फाइल कर रहा था एफआईआर वगैरह, वो ये सिविल ऑफिशियल्स ही फाइल कर लेते थे। और वही रेवेन्यू पुलिसिंग अब चल रही थी जो उत्तराखंड में, उसका डिमांड किया गया कि इसको हटाया जाए, क्योंकि जो हीनस क्राइम्स होते हैं लाइक मर्डर एंड रेप, ऐसी चीज़ों में हमें रेगुलर पुलिस की ही ज़रूरत पड़ती है, ठीक है। तो अदर स्टेट्स भी हैं जिसमें इसको हटाने की बात की जा रही है और उसके साथ साथ उत्तराखंड में भी बात की गई। डॉक्टर दिलीप महालनबिस या ये न्यूज़ में थे, ठीक है। डॉक्टर दिलीप महालनबिस कौन है? तो ये एक पेडियाट्रिशियन है, पेडियाट्रिशियन है और इन्होंने क्या किया है, इन्होंने यूज़ किया है ओरल रिहाइड्रेशन थेरेपी का, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट हो जाती है ओरल रिहाइड्रेशन थेरेपी, ताकि वो ट्रीट कर पाएँ डायरियल डिजीजेस को, ठीक है, जो कि अभी रिसेंटली हो रही थी, तो वो इम्पॉर्टेंट हो जाते हैं। डॉक्टर महालनोबिस, इनका नेम याद रखना है, ये किस फील्ड से रिलेटेड है और इन्होंने क्या पाइनियर किया है, ये आपके लिए इम्पॉर्टेंट हो जाता है बस, ठीक है, आपको इनके बारे में इतनी नॉलेज होनी चाहिए। नेक्स्ट बात करते हैं प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना की। तो प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना जो कि रिसेंटली न्यूज़ में थी, गुजरात ने वैट कट करे हैं सीएनजी और पीएनजी पे और बोला कि दो फ्री सिलेंडर्स देंगे वो उज्ज्वला बेनिफिशियरीज को। जैसे कि आपको पता है कि गुजरात में इलेक्शंस होने वाले हैं, तो किस तरीके से जो है परसुएट करने की कोशिश की जा रही है <laughs> आप देख रहे हैं, लेकिन आ, ये इम्पॉर्टेंट हो जाता है आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है, पूछा जाएगा एग्जाम में, तो आपको याद रखना है कि प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना जो है उसमें दो फ्री सिलेंडर्स देने की बात की जा रही है। तो ये योजना कब लॉन्च हुई है? ये ministry of petroleum and natural gas के अंडर आती है और 2016 में प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना लाई गई थी, जो कि फर्स्टली लॉन्च करी गई थी बलिया से। बलिया कहाँ है? इन यूपी, वहाँ से इसे लॉन्च किया गया था। ये एक फ्लैगशिप स्कीम है, ठीक है, और यहाँ पे क्लीन कुकिंग फ्यूल जो है एलपीजी के दिए जाते हैं टू द वुमेन्स, ठीक है, डिप्राइव्ड क्लासेस की जो वुमेन है, रूरल क्लासेस की, उनको, ताकि वो काउ डंक और फायरवुड पे रिलाई ना करें, क्योंकि डब्ल्यू एच ओ की देखिए बहुत सारे एस्टिमेट्स हैं और उसमें डब्ल्यू एच ओ का भी एक एस्टिमेट था कि फाइव लाख डेथ होती हैं in India due to unclean cooking fuel, तो इस वजह से ये इम्पॉर्टेंट है और ऐसी स्कीम्स लाना भी इम्पॉर्टेंट है, ठीक है, बहुत बेनिफिशियल होती हैं क्योंकि जो हमारी हाउस होल्ड वुमेन्स हैं specially in rural rural areas जिनका ख्याल नहीं किया जाता है, उस पर ये फोकस करती है, ठीक है। और यहाँ पे देखिए प्री मैच्योर डेथ्स भी हो रही थी, non communicable diseases such as heart disease, stroke, chronic अब्सर obstructive pulmonary disease, lung cancers, तो इस वजह से भी, और उसके साथ साथ इंडोर एयर पॉल्यूशन भी कॉज करती है। Then open fire open fire in kitchen, इसको भी जो है रेज करती है। अगर ओपन फायर इन किचन्स की बात करें तो अकॉर्डिंग टू एक्सपर्ट्स ये माना जाता है कि ये 400 सिगरेट्स के बराबर होती हैं। जब आप एक घंटे में 400 सिगरेट्स एक साथ जला दो और एक ओपन फायर होती है जो किचन में, जैसे जो चूल्हा जलता है, ये दो चीज़ें रिलेट कर रही हैं एक दूसरे से, यानी एक ओपन फायर 400 सिगरेट्स के बराबर होती है, ठीक है। तो इस वजह से ऐसी स्कीम्स को लाना बहुत ज़रूरी होता है। नेक्स्ट बात करते हैं एनएचएआई की इनविट्स की। तो क्या है एनएचएआई का इनविट्स? ये जीएस पेपर थ्री में इंपॉर्टेंट है आपके लिए इंडियन इकोनॉमी में। और ये ट्रांसपोर्ट मिनिस्ट्री रिसेंटली बोला ट्रांसपोर्ट मिनिस्ट्री ने कि ये जो इनविट्स बॉन्ड्स होते हैं उन्होंने काफ़ी अच्छा जो है रिटर्न दिया है 8.0.5 परसेंट पर एनम का, ठीक है। तो ये क्या है एनएचएआई? एनएचएआई आपको पता है national highway authority of India है और उसने जो है इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट ट्रस्ट ठीक है, ये इनविट्स क्या है? इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट ट्रस्ट जो है स्पॉन्सर किया है और ये सपोर्ट करता है नेशनल मोनेटाइजेशन पाइपलाइन यानी एम एन एम पी को। तो ये इंपॉर्टेंट हो जाता है, आपको ये याद रखना चाहिए। और ये ट्रस्ट जो है स्टैब्लिश किया N H A I N H A I ने किसके अंडर किया? इंडियन ट्रस्ट एक्ट ऑफ 1888 के अंदर और सेबी के अंदर, सेबी के रेगुलेशंस के अंदर, security and exchange board of India के अंडर। देन इन्वेस्टमेंट मैनेजर है ये एक तरीके का, ठीक है, और मैनेज करेगा प्रोजेक्ट्स को, तो आपको ये याद रखना है। देन व्हाट इज इनविट्स, तो इनविट्स क्या है? तो infrastructure investment trust are institution similar to mutual fund. जैसे म्यूचुअल फंड है कुछ इसी तरीके के इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट ट्रस्ट भी हैं, which pool invest from various categories. अलग अलग कैटेगरीज से ये पूल करेंगे इन्वेस्टमेंट्स को, ठीक है। और उसके साथ साथ सिग्निफिकेंस क्या है कि ये लिस्ट करते हैं बीएसई और एनएसई को, providing opportunity for investors in to provide invest and trade, trade और इन्वेस्टमेंट करेंगे। अगर एनएचएआई की बात करें कि एनएचएआई क्या है, तो एनएचएआई को एक्ट ऑफ पार्लियामेंट से 1988 में कॉन्स्टिट्यूट किया गया है और वो ministry of road and transport and highway के अंदर आती है, एक सेंट्रल अथॉरिटी है, तो मेंटेन क्या करेगी, नेशनल हाईवेज को मेंटेन करेगी, है ना। और इसके फुल टाइम चेयरमैन होते हैं and not more than five full time member और फोर पार्ट टाइम मेंबर, इसमें इतने लोग होते हैं जो कि अपॉइंट करती है सेंट्रल गवर्नमेंट, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं कामकाजी, कामिकाजे ड्रोन की। तो व्हाट इज कामिकाजे ड्रोन, ये आपके लिए डिफेंस सिस्टम से इंपॉर्टेंट हो जाएगा और डिफेंस जो एग्जाम्स हैं उसके व्यू से भी इंपॉर्टेंट है। रिसेंटली रशिया ने अटैक किया था कीव पे with swarms of Iranian kamikaze drones के थ्रू, तो ये न्यूज़ में था, इस वजह से आपको कामिकाजे ड्रोन्स के बारे में पता होना चाहिए। क्या होते हैं कामिकाजे ड्रोन्स? ये सिंपल एंड डेडली शहीद, शा, देखिए यहाँ लिखा है शाहिद 136 अटैक ड्रोन्स होते हैं, मतलब 136 जो है स्पीड के अटैकिंग ड्रोन्स हैं। और आपको यहाँ पे ज़्यादा डीप नहीं जाना है, इतना डीप नहीं पूछा जाएगा, लेकिन आपको ये याद रखना है कि इसकी कंट्री कौन है, तो वो ईरान है, ये आपके लिए इम्पोर्टेंट हो जाती है, ठीक है। These are made in Iran, तो आपके लिए ये याद रखना है इस ड्रोन का कहाँ से ओरिजिन है, ईरान से हुआ है, नोन एज शाहिद 136, इसको ये इस नाम से भी जाना जाता है। ये विटनेस क्या faith but also a martyr, मतलब एक तरीके का शहीद कर देने वाला ये कुछ इस तरीके का ड्रोन है, तो काफ़ी ज़्यादा रशिया के रशिया यूक्रेन के लिए काफ़ी परेशानियाँ ये खड़ी कर रहा है। Unlike drones that returns to base once missile are launched, kamikaze drones और suicide drones are destroyed in the attack. ये इसकी एक खासियत है कि जो ड्रोन्स होते हैं वो जनरली अटैक करके वापस आ जाते हैं, लेकिन ये कामकाजे ड्रोन क्या करेगा, वहाँ पे अटैक करेगा, इसे सुसाइड ड्रोन भी कहते हैं, और वहीं पे अपने आप को भी डिस्ट्रॉय कर लेगा, ठीक है। तो यही यूज़ किया है रशिया ने और इसीलिए ये हो जाता है हमारे लिए इम्पॉर्टेंट, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं कि आ, क्या है ड्रोन फायर मिसाइल। तो there are once we are missile themselves, ठीक है, एक तरीके की मिसाइल ही है। और स्विच ब्लेड ड्रोन्स होते हैं, ये ब्लेड लाइक विंग्स हैं इनकी, ठीक है। तो ये सारी बातें आपको यहाँ पे याद रखनी हैं। और ये आपके सारे कल के करंट अफेयर्स थे और ये आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पॉर्टेंट हो जाएंगे। आप, आपको याद रखना है ये आपके स्टैटिक पोर्शन को भी कवर करेंगे प्लस आपके डायनेमिक पोर्शन को भी कवर करते चलेंगे, इसीलिए ये इम्पॉर्टेंट हो जाते हैं। और प्लीज़ मैं ऐसी सीरीज़ को कंटिन्यू करूँगी, बस आपको एक काम करना है कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है और जितना हो सके आप इसको फैलाइए ताकि लोगों को पता चले और मुझे भी मोटिवेशन मिले ताकि मैं और इस सीरीज़ को कंटिन्यू कर पाऊँ। ओके, टिल then, जय हिंद एंड बी हैप्पी।